कि आखिरकार notes है क्या। चार महीने बाद आपने सोचा चल फिर से चैप्टर को रिवाइज कर लेता हूं, आपको फिर दो से तीन घंटे लग गए। तो बिना मतलब जाने नोट डाउन नहीं करना उनको, जो ना बार बार यूज होते हैं, बार बार यूज होते हैं। पंद्रह तरीके के sketch pen, sticky notes, glitter वाले पेन, टेप, मार्कर, ये वो। हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? My name is Sana Nair और आप सभी का मैं तहे दिल से स्वागत करती हूं हमारे इस amazing platform PW little champs पे। तो आज Strategy Wallah सीरीज में हम लेकर आ गए हैं एक ऐसे टॉपिक पे वीडियो जो आप बच्चों के लिए बहुत जरूरी है, तो ध्यान से सुनिएगा भाई। तो आज जो टॉपिक हम डिस्कस करने वाले हैं वो है the art of note making. आपने ना अक्सर अपने भाई बहनों को या फिर दोस्तों को ये कहते सुना होगा, यार मुझे ना इस चैप्टर के notes बनाने हैं, मुझे ना इस टॉपिक के notes चाहिए, वो कितने बढ़िया notes बनाती है, वो कितने बढ़िया notes बनाता है। तो ना हमारे दिमाग में ये सवाल चलता रहता है कि आखिरकार notes है क्या, ये notes का चक्कर क्या है आखिरकार, ठीक है, और इनकी इंपॉर्टेंस क्या है, देन उसके बाद इनको बनाया कैसे जाता है। तो बेटा आज के वीडियो में हम इन्हीं क्वेश्चंस को टैकल करेंगे कि what are notes, what is the importance of notes and how to make notes. तो चलिए फिर शुरू करते हैं। अब सबसे पहले आप इमेजिन करो कि आपने ना एक चैप्टर पढ़ना शुरू करा, पंद्रह से बीस पेज का चैप्टर है, तो आपको क्या लगेगा, उसे करने में दो से तीन घंटे लग जाएंगे, थोड़ा टाइम कम थोड़ा टाइम ज्यादा भी लग सकता है, एवरेज दो से तीन घंटे। अब आपने ना दस दिन बाद सोचा चल यार फिर से ना इस चैप्टर को रिवाइज कर लेता हूं, तो आपको फिर से दो से तीन घंटे लग गए। चार महीने बाद आपने सोचा चल फिर से चैप्टर को रिवाइज कर लेता हूं, आपको फिर दो से तीन घंटे लग गए। तो चलो भाई स्टार्टिंग में, सेशन के स्टार्टिंग में तो समझ आता है कि प्रेशर कम है तो हम जो है बार बार दो से तीन घंटे उस चैप्टर को देने के लिए डिवोट कर सकते हैं। बट जैसे जैसे प्रेशर बढ़ेगा, आप लोगों को असाइनमेंट्स भी सबमिट करने हैं, प्रोजेक्ट का वर्क भी करना है, आपके टेस्ट भी हैं, आपको ट्यूशन का भी काम करना है, आपको होमवर्क भी करना है। तो ऐसे टाइम में आपके पास एक टूल होना चाहिए, आपके पास एक एसेट होना चाहिए जो आपकी प्रोडक्टिविटी को एनहेंस कर दे, माने कम टाइम में, लेस टाइम में आपको ज्यादा आउटपुट लाके दे। और वो टूल बेटा, वो जो एसेट है जो आपकी प्रोडक्टिविटी को एनहेंस कर देगा, वो होते हैं notes. ठीक है, वो क्या है? वो है हमारे notes. अब notes बनाने कैसे हैं, कैसे बनाने हैं notes, तो आइए देखते हैं। देखो बेटा, अगर notes बनाने हैं तो हमारे पास एक सोर्स मटेरियल, एक गुणों की खान तो होनी चाहिए। तो वो जो सोर्स मटेरियल है ना हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे बढ़िया जो सोर्स मटेरियल है वो होता है आपकी एनसीईआरटी की बुक।
जिस पे हमारा मेजर फोकस होना चाहिए, हमारा प्राइमरी फोकस होना चाहिए। बट उसके साथ साथ अगर आप ना बेटा वो कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट्स ग्रैब करना चाहते हो, है ना, आपके बीस में से सोलह सत्रह मार्क्स आ रहे हैं और आप जो है अपने कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट्स ग्रैब करना चाहते हो, तो आप एनसीईआरटी की बुक के साथ साथ एक रेफरेंस बुक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो देखिए, additionally you can use a reference book for grabbing those extra marks. NCERT पे तो आपको फोकस करना ही करना है, आपका मेजर, आपका प्राइमरी फोकस एनसीईआरटी होना चाहिए, but if you want to grab those extra marks तो आप एक रेफरेंस बुक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बुक तो भाई लेके बैठ गए, अब क्या करना है, सबसे मुश्किल चैप्टर से शुरू कर दें? नहीं। If you are new to note making बेटा, तो अगर आपने सबसे पहले सबसे मुश्किल चैप्टर उठा लिया ना, तो आप लॉस्ट हो जाओगे, आप कंफ्यूज हो जाओगे कि यार करना क्या है, इतने सारे पेजेस हैं, इतने सारे टॉपिक्स हैं, हम तो कंफ्यूज हो गए, ठीक है। तो आपको क्या करना है बेटा, एक सिंपल चैप्टर, एक इजी चैप्टर उठाना है if you are new to note making, ठीक है, ताकि आपका कॉन्फिडेंस बिल्डअप हो सके। उसके बाद आपको क्या करना है, select a chapter and focus on one topic. आपने अपनी बुक ली, आपने उसमें से एक चैप्टर सेलेक्ट कर लिया एंड उसमें से एक टॉपिक पे आपको फोकस करना है। ये नहीं कि आपने चैप्टर सेलेक्ट करा, पहले आप पहले पेज को पढ़ रहे हैं, फिर आप पांचवें पेज पे पहुंच गए, फिर आप आखिरी पेज पे पहुंच गए, नहीं, एक चैप्टर को सेलेक्ट करिए and focus on one topic, ठीक है। अभी तक तो बहुत सिंपल है, मजा आ रहा होगा, ठीक है, सिंपल लग रहा होगा। तो चलो, अब आपका टॉपिक सेलेक्ट हो चुका है, तो अब आपको उसे पढ़ना है। एंड ऐसे नहीं करना कि आपने पहली बार पढ़ा और साथ-साथ उसको कॉपी में लिखते गए। देखो क्या लिखा है, read the topic twice, don't start making notes on the first go. Notes बेटा कोई बहुत कॉम्प्लिकेटेड चीज नहीं है, ठीक है, कोई कॉम्प्लिकेटेड चीज नहीं है, मतलब जो आपको चीजें इंपॉर्टेंट लगती हैं उनको आप note डाउन कर रहे हो, बेसिकली वो है आपकी note making. अब जब आप पहली बार अपना चैप्टर पढ़ रहे होगे, आपके लिए सब कुछ नया है, तो आपको तो हर एक चीज इंपॉर्टेंट लगेगी ना, तो आपका मन करेगा कि मैं हर एक चीज लिख लूं, तो फिर आपके notes में और आपकी बुक में क्या अंतर रह गया। इसीलिए जो आपने टॉपिक सेलेक्ट करा है उसको कम से कम दो बार पढ़ें, ठीक है, दो बार पढ़े, तीन बार पढ़े, चार बार पढ़े, जितनी बार आपको पढ़ने की नीड लगती है उतनी बार पढ़ें। जब आप दो बार तीन बार पढ़ लेंगे ना, तो आपको समझ आने लगेगा कि हाँ यार ये लाइन इंपॉर्टेंट है, ये वाला वर्ड इंपॉर्टेंट है, ये डेफिनेशन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो उन्हें आपको क्या कर लेना है, आपको उन्हें अंडरलाइन कर लेना है, ठीक है। तो क्या लिखा है, think about the topic and clear your concepts. जब आपने दो बार पढ़ लिया, तीन बार पढ़ लिया और आपको समझ आने लगा कि ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है, ये टॉपिक जो है इंपॉर्टेंट है, तो आप उसे अंडरलाइन करिए, आप उसके बारे में सोचिए।
अब जरूरी नहीं है कि हर बार आपको हर एक वर्ड का मतलब पता होगा, आपको हर एक स्टेटमेंट, हर एक डेफिनेशन का मतलब पता होगा, तो बिना मतलब जाने नोट डाउन नहीं करना उनको। आप अपने टीचर से पूछिए, आप अपने बड़े भाई बहन से पूछिए, आप नेट को रेफर कर सकते हैं, आप यूट्यूब को रेफर कर सकते हैं। मतलब बिना कॉन्सेप्ट क्लियर करे आपको कॉपी में कुछ नहीं उतारना है, आपको उसके बारे में सोचना है और अपने कॉन्सेप्ट्स को क्लियर करना है। तो बेसिकली अभी तक हमने क्या करा, हमने बुक उठाई, हमने टॉपिक सेलेक्ट करा, हमने उसे दो से तीन बार पढ़ा, उसमें इंपॉर्टेंट लाइंस को अंडरलाइन करा एंड अगर हमें किसी का मतलब नहीं आ रहा है तो हमने उसके मतलब को जाना, उसे समझा। अगर आपने ये सब कर लिया ना बेटा, तो आपका सेवेंटी से एट्टी परसेंट जो काम है ना वो हो चुका है। अब पता है क्या काम बचा है? अब बचा है उसे अपनी नोटबुक में लिखना। तो देखिए, now start writing what all you have understood in your notebook. But important चीज क्या है? मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है इन योर ओन वर्ड्स। आपने जो भी समझा है, आपने जो भी एनालाइज करा है, जो कॉन्सेप्ट आपने अपना क्लियर करा है ना, आपको उसे अपनी लैंग्वेज में, आपको उसे अपने वर्ड्स में कॉपी में उतारना है। और इसके पीछे का आपको रीजन बताऊं, अगर आप एज इट इज बेटा कॉपी पेस्ट करोगे ना, तो हो सकता है कि आपका कॉन्सेप्ट ना कहीं ना कहीं चूक जाए। बट जब आप उसे समझोगे, उसे अपने माइंड में घुमाओगे, अच्छा यार अब समझ आया, और फिर जब आप उसे अपनी लैंग्वेज में लिखोगे ना, तब, तब इन रियल टर्म्स आपको कॉन्सेप्ट समझ आएगा। आप उस स्टेज पे हो बेटा जहां पे आप अपनी लैंग्वेज में किसी कॉन्सेप्ट को लिख रहे हो, तो आपके ब्रेन में वो कितना क्लियर होगा ना, आपके ब्रेन में वो कितना क्रिस्टल क्लियर होगा, सब कुछ उस कॉन्सेप्ट से रिलेटेड आपको आता होगा। तभी आप उस स्टेज पे पहुंचे हो कि हाँ भाई अब मैं इसे अपनी लैंग्वेज में, अपने वर्ड्स में लिख सकता हूँ। सो इसीलिए this is of utmost important कि आपको जो कॉपी में लिखना है वो अपने वर्ड्स में लिखना है। ठीक है, समझ आ गई ये बात, इतनी चीज क्लियर हो गई। अब एक और सवाल आता है कि मैम हम जो है पॉइंट वाइज लिखें या फिर पैराग्राफ वाइज लिखें, ठीक है, पैराग्राफ वाइज लिखें। तो देखिए इसका ना जवाब मैं आपको देती हूँ बेटा। जनरली ना ब्रेन, इसको ना साइकोलॉजिकली डील करो। जब ब्रेन देखता है ना इतना बड़ा पैराग्राफ, तो वो देखते ही डर जाता है, हाँ यार इतना बड़ा पैराग्राफ लिखा है, जरूर कुछ डिफिकल्ट होगा तभी इतनी सारी लाइनें लिखनी पड़ रही हैं। बट अगर आप उसी टॉपिक को पॉइंट्स की फॉर्म में लिख दोगे ना, तो पता है क्या होगा, आपके ब्रेन को ना उसे समझने में, उसे कॉम्प्रिहेंड करने में आसानी होगी। सही है यार, खुला खुला लिखा है, एक लाइन में लिखा है, फिर दूसरी में लिखा है, फिर तीसरी में लिखा है, आसान चीज है। इसीलिए, इसीलिए my dear students it is preferred कि आप जो है notes पॉइंट वाइज बनाइए। ठीक है, समझ आ गए, इतना कॉपी तक उतार चुके हैं अपने notes को, तो अब बारी आती है कि हम उन notes को इंप्रूव कैसे कर सकते हैं।
अब notes को इंप्रूव करने के लिए आप जो है डायग्राम्स बनाइए, ठीक है। साइंस में जनरली डायग्राम्स का इस्तेमाल होता है, तो ऐसा नहीं है यार ये डायग्राम ना बड़ा मुश्किल है, चल कोई बात नहीं notes में नहीं बनाता या notes में नहीं बनाती, मैं ना जब पढ़ रही होंगी ना ये चैप्टर बुक खोल लूंगी। तो भाई फिर notes का क्या फ़ायदा हुआ? notes का क्या फ़ायदा हुआ जब तक उसमें पूरी चीज़ है नहीं, जब तक उसमें सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं ही नहीं, ठीक है। ओके, then आप फ्लो चार्ट बना सकते हैं, इसमें ये हुआ फिर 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 ये हुआ, फ्लो चार्ट से पढ़ना बड़ा आसान हो जाता है। Then आप टेबल्स बना सकते हैं, you can use shorthand. अभी शॉर्ट हैंड क्या है? कभी कभार कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं जो ना बार बार यूज होते हैं, बार बार यूज होते हैं, बट ना बहुत बड़े होते हैं, जैसे कि डिफ्रेंशिएट हो गया, जैसे कि मैक्सिमम हो गया, मिनिमम हो गया, बिटवीन हो गया। तो बार बार उनको पूरा पूरा लिखने की बजाय ना आप उनकी शॉर्ट फॉर्म लिख सकते हैं। डिफ्रेंशिएट को आपने डिफ लिख दिया, डिफ्रेंशिएट बिटवीन अगर लिखना है तो डी I F F और बी डब्ल्यू लिख दिया है ना, ऐसे करके तो आपका टाइम भी बचा, आपकी स्पीड भी बढ़ी। मैक्सिमम के लिए आप मैक्स लिख सकते हैं, मिनिमम के लिए आप मिन लिख सकते हैं। एंड अगर आपके किसी सब्जेक्ट में कोई ऐसा वर्ड है, कोई ऐसा स्पेसिफिक वर्ड है, कोई स्टेटमेंट है जो बार बार यूज हो रही है, कोई ऐसी हेडिंग है जो बार बार यूज हो रही है स्पेसिफिक टू that subject, तो आप उसके लिए भी क्या कर सकते हैं, शॉर्ट फॉर्म्स निकाल सकते हैं। तो उससे क्या होगा, आपका समय बचेगा और आपकी स्पीड जो है बढ़ेगी। ठीक है, समझ आ रहा है ना भाई, बहुत आसान है note making, कोई कोई हवा है ही नहीं note making में। ठीक है, अब बेटा आगे चलते हैं एंड इस पॉइंट को डिस्कस करते हैं, that is concept of stationery. अब जनरली ना बच्चों को लगता है कि जब तक हम दस तरीके के मार्कर, पंद्रह तरीके के sketch pen, sticky notes, glitter वाले पेन, टेप, मार्कर, ये वो, जब तक हम ये सारी चीजें, लाखों चीजें यूज नहीं करेंगे ना, तब तक हमारे notes अच्छे नहीं बनेंगे। जब तक हम इस सबका इस्तेमाल नहीं करेंगे हमारे notes अच्छे नहीं बनेंगे। तो बेटा ये एक बहुत बड़ी मिसकंसेप्शन है। स्टेशनरी बेटा लिमिटलेस है। अगर आप स्टेशनरी की दुकान पे चले जाए ना तो वहां पे आप चीजों को देख के हैरान हो जाएंगे, अच्छा ये भी होता है, अच्छा ये भी होता है। तो स्टेशनरी की तो कोई लिमिट नहीं है। अगर आप यूज करना चाहते हैं तो करिए, बेशक करिए, बहुत बढ़िया बात है। बट अगर बेटा आप ये सोचते हैं कि इन सब चीज़ों को यूज़ करके ही मैं अच्छे notes बना सकता हूँ या बना सकती हूँ, तो ये एक बहुत बड़ी मिसकंसेप्शन है। अगर आप चाहते हैं कि आपके notes अच्छे लगे तो आपको क्या चाहिए, आपको चाहिए केवल तीन पेन, ठीक है। कौन सा? एक चाहिए आपको ब्लू पेन, एक चाहिए आपको ब्लैक पेन और एक चाहिए आपको रेड पेन, ठीक है। थोड़ा बहुत कलर होता है ना, कलर अगर ब्लू ब्लैक रेड, तो थोड़ा बहुत आइडेंटिफाई करने में चीजें आसान हो जाती हैं। अब जैसे मैं अभी तक येलो यूज कर रही थी, अब देखो ब्लू से आप क्या कर सकते हो, ब्लू से आप कंटेंट लिखो, ब्लैक से बेटा आप क्या कर सकते हो, हेडिंग्स लिखो, है ना, सब हेडिंग लिखो।
उसके बाद रेड से आप क्या कर सकते हो, चीजों को हाईलाइट कर सकते हो, स्टार बना सकते हो, टिक बना सकते हो, बॉक्स बना सकते हो। बट अगर इसके बावजूद तीन पेन भी आप नहीं यूज करना चाहते तो बेटा एक पेन और एक कॉपी से भी notes बन जाते हैं अगर आप में शिद्दत है। अगर आप notes बनाने वाले बच्चे हो तो एक पेन और एक कॉपी से भी notes बन जाएंगे। क्या करना है, अगर आपके पास एक पेन है तो आप अलग-अलग तरीके की लाइंस यूज कर सकते हो। कहीं ऐसे बना दिया, कहीं कोई ऐसे लाइन बना दी, कहीं पे ऐसे बबल बना दिया, सर्कल बना दिया, ये कर दिया, कुछ भी आप मतलब क्रिएटिविटी का इस्तेमाल कर सकते हैं एक पेन के साथ भी और अपने notes को बिल्कुल टॉप क्लास notes बना सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए स्टेशनरी की टेंशन नहीं लेनी है, ठीक है। ऑलराइट, चलो अब बेटा चलते हैं आगे और मैं आपके साथ अब एक लास्ट पॉइंट डिस्कस करने वाली हूं जो कि सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, और वो क्या है, always make your own notes, ठीक है। ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है कि हमेशा बेटा अपने notes बनाइए। आजकल के टाइम पे देखो, अगर आप नेट पे जाके टाइप करोगे ना this this chapter notes, आपको बने बनाए notes मिल जाएंगे। आपका कोई दोस्त होगा, आप उसकी कॉपी लेके दो मिनट लगते हैं फोटो कॉपी करवाने में, ठीक है। बहुत आसान आसान चीजें बेटा, बहुत शॉर्टकट्स हैं, बट आपको बेटा अपने notes बनाने हैं। क्यों? क्योंकि जो आप एफर्ट पुट इन करते हो ना अपने notes बनाने में, जो आप मेहनत डालते हो ना अपने notes बनाने में, जब आप उस कठिन रास्ते पे चलते हो ना notes बनाने के रास्ते पे, तो उस रास्ते पे चलते दौरान ही आपके सारे कॉन्सेप्ट जो है ना वो क्लियर हो जाते हैं, आपके सारे बेसिक्स क्लियर हो जाते हैं। आपको हर कॉन्सेप्ट की इन डेप्थ नॉलेज तभी आती है जब आप मेहनत करते हैं और अपने notes खुद बनाते हैं, अपनी लैंग्वेज में बनाते हैं। क्योंकि जैसे मैंने कहा कि अगर आप इस स्टेज पे पहुंच चुके हो कि आप अपनी लैंग्वेज में किसी चीज को लिख रहे हो, तो सोचो ना कि आपको वो कॉन्सेप्ट कितना क्लियर होगा कि आपने कहा यार सब समझ आ गया, अब तो मैं लिख लूंगा, टेंशन नहीं है, ठीक है। तो इसीलिए always make your own notes, unless until देखो कोई इमरजेंसी आ जाए आप नहीं बना पाए, and keep updating them from time to time. इसका क्या मतलब है? देखो अगर मैंने आज एक notes बना लिए, किसी भी चैप्टर से मैंने notes बना लिए, तो ये नहीं कि किताब बंद करके मैंने वो किताब लॉकर में रख दी और अब मैंने वो किताब कभी खोलनी नहीं है कि जी मेरे तो notes बन गए। नहीं, टाइम टू टाइम बेटा चैप्टर को रीड करते रहिए और अपने notes को अपडेट करते रहिए। देखो ऐसा तो है नहीं ना कि पहली बारी में ही आप सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स note डाउन कर लोगे, पहली बारी में ही आपको सब समझ आ जाएगा। नहीं, आपने आज note बना, notes बनाए, दो महीने बाद आप उस चैप्टर को फिर से पढ़ो, दो महीने में आपका जो ब्रेन है, आपका जो माइंड है वो और एक्सपैंड हुआ होगा। आप जब दो महीने बाद वो चैप्टर पढ़ोगे आपको लगेगा यार ये तो बहुत इंपॉर्टेंट पैराग्राफ था, मैंने तो इसको note डाउन ही नहीं करा, ये तो मुझे तब इंपॉर्टेंट नहीं लग रहा था, अब इंपॉर्टेंट लग रहा है। तो इसीलिए बेटा टाइम टू टाइम अपनी बुक पढ़ते रहिए, टाइम टू टाइम अपना चैप्टर पढ़ते रहिए और अपने notes को अपडेट करते रहिए। अब अपडेट करने के लिए जगह भी तो होनी चाहिए ना, तो इसीलिए जब भी आप किसी चैप्टर के notes बना ले तो लीव टू पेजेस।
Leave two pages at the end, leave two pages at the end of every chapter. तो जब आप बार-बार बुक पढ़ेंगे और आपको लगता है यार ये चीज़ ऐड करनी ज़रूरी है, ये पॉइंट ऐड करना ज़रूरी है, तो उनको ऐड करने के लिए कहीं जगह भी तो होनी चाहिए। ये नहीं ना कि कॉपी के लास्ट में ऐड कर दिए या फिर अपने दिमाग में ऐसे note डाउन कर लिया, हाँ यार इसको याद रखना है, वो सिर्फ कुछ ही देर के लिए याद रहेगा, ठीक है, फिर भूल जाओगे। कॉपी की बैक पे लिखोगे उसी समय याद रहेगा, यार ये इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे लिख देता हूँ, फिर भूल जाओगे कहाँ लिखा था कहाँ लिखा था। इसीलिए, इसीलिए जब भी किसी चैप्टर के notes बना लें, दो पेजेस छोड़ दें, ताकि टाइम टू टाइम जब आप अपने notes को अपडेट करेंगे तो आपके पास वो अपडेशंस करने के लिए जगह भी हो, ठीक है। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट था। एंड इसी के साथ बेटा हम अपनी वीडियो को कल्मिनेट करते हैं। तो बेटा I hope कि इस वीडियो को देख के आपके जितने भी डाउट्स हैं, आपकी जितनी भी क्वेरीज होंगी रिलेटेड टू note making, वो सारी क्लियर हो गई होंगी, ठीक है। एंड I hope कि अब आप भी मास्टर्स बन जाएंगे in the art of note making. तो बच्चों ऐसे ही और बहुत ही अमेजिंग strategy videos के लिए बने रहिए हमारे साथ हमारे इस amazing platform PW little champs पर। That's all for today from my side. Bye bye बच्चों।